Hello friends, welcome to my channel Radhe Radhe. तो आज हम ये ऊल में से Car बनाएंगे, ये गाड़ी बनाएंगे। देखिए इस तरह की, ये हम छोटे बच्चे की केप हो या स्वेटर हो, जो भी हो, जो, जो भी बच्चे के लिए हम बनाते हैं उसमें ये लगा सकते हैं, बहुत खूबसूरत लगती है। मैंने भी ये छोटे बच्चे के हाथ के पंजे होते हैं उसमें ये Car लगाई है। देखिए इस तरह का ये जो हाथ का पंजा होता है छोटे बच्चे के लिए, जो हम सर्दियों में बनाते हैं, इसमें मैंने ये लगाए हैं। देखिए कितने खूबसूरत लगते हैं इस तरह के दोनों में गाड़ी लगाई है मैंने। तो आप कहीं भी छोटे बच्चे की कोई भी चीज़ हो वो उसमें आप ये लगा सकते हैं। तो हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम एक नोट लगा देंगे इस तरह से। इसमें हम ये बारह नंबर का क्रोशिया यूज़ करेंगे, बारह नंबर का। तो फिर अब हमने नोट लगा ली, उसके बाद हम सोलह चेन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। अब हमने सोलह चेन बना ली। इसके बाद हम तीन चेन छोड़ देंगे। उसके बाद चौथी चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो और तीन, तीन छोड़कर चौथी में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। उसके बाद हम हर एक चेन में डबल क्रोशिया बनाते चले जाएंगे। और डबल क्रोशिया किसे कहते हैं, देखिए इस तरह से लूप लिया, चेन में डाला, लूप लेकर बाहर निकाला, दो में से एक किया और फिर दो में से एक किया, इसे हम डबल क्रोशिया कहते हैं। तो मैं इसे हर एक चेन में ये राउंड पूरा कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये राउंड मेरा पूरा हो गया। अब हम तीन चेन लेंगे। हर एक चेन में हमने डबल क्रोशिया बना लिया। अब हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और तीन। तीन चेन बना करके हम इसमें जो हमने आखिरी वाला डबल क्रोशिया बनाया है इसी चेन में जा कर के हमको स्लिप स्टिच करना है और स्लिप स्टिच से जॉइंट करेंगे ऐसे। अब हम एक चेन लेंगे। उसके बाद ये जो पहला वाला लूप है, ये जो पहला वाला, उसमें हम एक सिंगल क्रोशिया करेंगे।
इसे। तो इससे ये आगे वाला शेप बनेगा, एक सिंगल क्रोशिया हमारा बनेगा तो ये गाड़ी के जो आगे वाला भाग होता है वो बनेगा। अब हम सिंगल क्रोशिया एक ही बार बनाएंगे। अब हर एक चेन में हम फिर से डबल क्रोशिया करेंगे इस तरह से। इस तरह से हमको ये वाला लूप लेना है। देखिए इस तरह से जो हमारा दोनों धागे हैं वो दोनों धागों को साथ में उठाना है ताकि बीच में होल ना बने, इसलिए इस तरह से दोनों धागों को साथ में उठाना है। देखिए इस तरह से, इस तरह से इनमें डाला, निकाला और ऐसे। तो ये राउंड भी हम पूरा कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए ये राउंड पूरा हो गया। तो शुरू में एक बार ही हमने एक चेन और एक सिंगल क्रोशिया लिया है, बाकी सब में एक एक डबल क्रोशिया ही बनाया है सेम। अब ये राउंड हमारा पूरा हो गया। उसके बाद हम एक चेन बनाएंगे, उसके बाद टर्न लेंगे। फिर जो हमने चेन बनाई है उसी के जस्ट उसी के नीचे वाला है उसमें नहीं बनाएंगे, उसके सेकंड वाले में, ये दूसरा वाला, इसमें जा कर के हम हाफ डबल क्रोशिया करेंगे। और हाफ डबल क्रोशिया किसे कहते हैं, इस तरह से फिर से देख लीजिए, एक बार लूप लिया, फिर इसमें डाला और निकाला और तीनों को एक साथ निकाल देते हैं, इसे हाफ डबल क्रोशिया कहते हैं। तो ये बन गया। और अब हम चार चेन बनाएंगे, दो, तीन और चार। ये हमारी चार चेन बन गई। अब हम इस तरह से यहाँ से एक और दो, दो छोड़कर तीसरी वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे एक बार, और इस नेक्स्ट में फिर से एक बार बनाएंगे। तो ये दो बार हो गया हमारा डबल क्रोशिया। देखिए चार चेन और दो डबल क्रोशिया। पहले हमने एक चेन ली, फिर हाफ डबल क्रोशिया, फिर चार चेन और फिर से दो डबल क्रोशिया। अब हम पांच बार चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। पाँच हो गई। इसके बाद हम एक, दो, तीन, तीन छोड़कर चौथी चेन में सिंगल क्रोशिया करेंगे इस तरह से। देखिए तो ये हमारा राउंड पूरा हो गया। उसके बाद हम एक चेन लेकर के टर्न लेंगे। इसके बाद ये जो पहला वाला होल है हमारा, इसमें जा कर के हम छः बार सिंगल क्रोशिया करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः।
ये हमारा छः छः बार डबल क्रोशिया हो गया। उसके बाद जो ये दो डबल क्रोशिया है उसके ऊपर भी हम एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक बार इसके ऊपर, एक बार इसके ऊपर, इस तरह से दोनों के ऊपर एक एक बार हमने सिंगल क्रोशिया बना लिया। अब हम इस होल में जा कर के पांच बार बनाएंगे सिंगल क्रोशिया। एक, दो, तीन, चार, इसे थोड़ा खींच लीजिए, और ये पाँच। तो इस तरह से आगे में छः बार बनाया हमने, पीछे वाले में पांच बार बनाया, तो ये हमारा पूरा हो गया। अब जो ये वाला लूप होता है, यहाँ से जो डबल क्रोशिया लिया होता है हमने हर वक्त, उसका जो लूप होता है उसमें जाकर के स्लिप स्टिच करते हुए हम नीचे चले जाएंगे इस तरह से। आगे आगे वाला जो लूप दिखे वो लेते चले जाइए इस तरह से। देखिए नज़दीक से ये वाला लूप जो होता है इसमें डाल करके स्लिप स्टिच बना लेते हैं। इस तरह से। तो अभी हमारा राउंड पूरा हो गया। अब हम धागा खींच लेंगे और ये यहाँ से काट देंगे, क्योंकि ये हमारी गाड़ी अब पूरी हो गई है। देखिए कितनी खूबसूरत लगती है। अब हम इसके टायर बनाएंगे, ये वाले। इसको पीछे नोट लगा देंगे। नोट लगाने के लिए मैं हमेशा ये छोटा वाला क्रोशिया यूज़ करती हूँ, इसे जल्दी नोट लग जाती है। एक से दो बार नोट लगा लीजिए ताकि ये खुले नहीं। उल की नोट हम ठीक से नहीं लगाते तो खुल जाती है, इसलिए दो तीन बार तो लगानी ही पड़ेगी क्योंकि वो खुलेगी नहीं। इस तरह से मेरा धागा खुल गया, इसलिए मैं एक बार और लगा लेती हूँ। देखिए इस तरह से। अब हम ये धागा काट लेंगे। तो ये हमारी पूरी हो गई गाड़ी। अब हम इसके ये वाले टायर बनाएंगे, ब्लैक वाले। इसमें भी हम ब्लैक ही बनाएंगे।
तो टायर बनाने के लिए ब्लैक कलर लिया है हमने। उसे हम कैसे बनाते हैं, एक मैजिकल लूप बनाएंगे इस तरह से। देखिए पहले से देख लीजिए, इस तरह से धागा लिया, उंगली पर घुमाया और ये धागे को इस तरफ आने देना है और इस उंगली से इसको दबा देना है, उसके नीचे लेना है। उसके बाद ये क्रोशिया से वही धागा अंदर से निकालेंगे इस तरह से। अब धीरे से उंगलियां निकाल देंगे। देखिए अब ये वाला धागा थोड़ा सा खींच लीजिए ताकि हमारी रिंग छोटी हो जाए, तो हमको क्रोशिया करने में आसानी रहेगी। अब हम एक चेन लेंगे, उसके बाद इस होल में हम 11 बार सिंगल क्रोशिया करेंगे। ये हमारा 3 हो गया, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 और एक 11। तो ये 11 बार हो गए। फिर इसे इस मैजिकल लूप को हम खींच लेंगे, पीछे से खींच लेंगे, तो ये हमारी रिंग बनके रेडी हो जाएगी। देखिए इसे खींच लीजिए ताकि बीच में होल ना रह जाए। अब हम इसे जॉइंट कर देंगे। जो हमने पहली वाली चेन ली थी उसमें जा कर के स्लिप स्टिच कर लेंगे और इसके बाद इसको भी काट लेंगे। धागा खींच के काट लीजिए। इसके बाद इसको खींच लिया। इसके बाद इसको इस वाले धागे को पीछे ला करके नोट लगा देनी है। दोनों की साथ में नोट लगाएंगे ताकि दोनों धागे की एक ही नोट हो जाए। इस तरह से देखिए, तो ये हमारी नोट लग गई। इसके बाद हम इस वाले धागे को यहाँ से एक बार निकालेंगे, फिर काटेंगे, क्योंकि वरना हमारी नोट खुल सकती है। तो ये धागा हमारा काट लिया, तो ये टायर बन गया। वैसा ही मैंने एक पहले से बना करके रखा है, तो ये दोनों टायर बन गए। और मैं आपको नीडल से इसको यहाँ पर अटैच करके दिखाऊंगी। तो मैंने नीडल में धागा पिरो लिया है, अब मैं इसको अटैच करके दिखाती हूँ आपको। इस तरह से रख दीजिए और इसके बाद इस टायर में से निकाल कर इस तरह से अटैच कर दीजिए कार के साथ। इस तरह से दोनों टायर को हम अटैच करेंगे।
इस तरह से अब हम दूसरा भी लगाएंगे। मेरे पास तो ब्लैक कलर का धागा नहीं था, इसलिए मैंने ये ब्लू वाला लिया है, लेकिन आप सेम कलर ही लेना क्योंकि वूल में से दिखेगा नहीं। सेम कलर हो तो दिखेगा नहीं, तो अच्छा लगेगा, फ्रेश दिखेगा। तो ये आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में आई बेल आइकॉन घंटी को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो ये हमारा अटैच हो चुका है। अब हम इसको पीछे ला करके एक बार नोट लगा लेंगे तो ये खुलेगा नहीं। अभी हमारा हो गया है, इसको धागा काट लेंगे। तो देखिए ये पूरी हो गई है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।